मुख्यमंदीर शिवरासिंग चोहान ने कमलनात के बयानों पर पलटवार करते हुए बोला कि कमलनात एक तरफ तो हनमान भक्त होने का दावा कर रहे हैं वहीं दूसरी ओर रोजा इफ्तार में जाकर दंगे फसाद की बात कर रहे हैं मध्यप्रदेश के पूर मुख्यमंत्री चिंदवारा में एक रोजा इफ्तार पार्टी में शामिल हुए थे इसी दोरान उन्हेंने कहा कि आप सब जगह देख रहे हैं कि क्या हो रहा है पूरे देश भर में बीजेपी वाले दंगे फसाद करा रहे हैं कमलनाथ के इसी बयान को लेकर भाषपा खेमे में खलबली मची हुई है मुख्यमंत्री शिवराज ने कमलनाथ के बयान पर पलतवार करते हुई कहा मुझे समझ में नहीं आता कमलनाथ चाहते क्या हैं एक तरफ वह हनुमान भक्त होने का प्रचार करवाते हैं तो वहीं दूसरी तर्फ रोजा इफ्तार पार्टी में जाकर दंगे फसाद की बात करते हैं। इससे उनकी चाला की साफ जाहिर हो रही है। मुख्यबंद्री चौहान ने कहा मत्यप्यदेश इस समय शांती का टापू है। मत्यप्यदेश में कहा दंगे हो रहे हैं। कमलनाथ ऐसी बाते करके राजनेती कोड़ पाना चाहते हैं। मैं इसकी निंदा करता हूं। अब मुझे समझ में नहीं आता। एक तरफ वो हनुमान भक्त होने का प्रिचार करवाते हैं। और दूसरी तरफ वो रोज आफ़तार में दाके दंगे फसाद की बात करके क्या कहना चाहते हैं। कि इस नाम पे सब को एकटा करके और उनके बोड प्राप्त करने वो रोज आफ़तार में गए थे। इस्तरीन और घटिया राजनीती। कि दर दिखाओ वोड पाओ मधवदेश सांती का टाप हुए इस समय कहा दंगे हो रहा है मधवदेश का यह वदनियत है यह कुटिलता है यह तुस्टी करन है जो करके कमलनाथ वोड हासिल करना चाहरा है मैं इसकी निंदा करता हूं। वो खबरें जो आपके काम की हैं। वो खबरें जो आपके लिए जरूरी हैं।